Hello aspirant, welcome to all of you on cracknow. Cracknow के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे मैं जय सिंह मुखर्जी नगर दिल्ली से आप सभी का स्वागत करता हूं। BPSC mains daily answer writing series में पिछले तीन क्लासों में हमने प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए साइंस एंड टेक के क्वेश्चन को डिस्कस किया, जिसमें एक इंट्रो देते हुए आंसर की जो फॉर्मेटिंग है, आंसर का जो स्ट्रक्चरिंग है और किस प्रकार से आप अपने मेन बॉडी पार्ट को और कंक्लूजन के साथ अपने क्वेश्चन को समाप्त करते हो, इसके संदर्भ में हमने चर्चा की थी। हमने इसमें देखा कि आपका जो आंसर राइटिंग का तरीका है, वे ऑफ राइटिंग और किस प्रकार से आप वर्ड का सिलेक्शन करते हो, वह काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। जब भी आप अपने आंसर राइटिंग कर रहे होते हो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, तो सबसे बड़ी जो दिक्कत या फिर कह सकते हैं कि प्रॉब्लम जो क्रिएट होती है वह स्ट्रक्चरिंग की होती है, सेंटेंस फॉर्मिंग की होती है। अधिकतर स्टूडेंट जो इस परेशानी को फेस करते हैं उनके साथ प्रॉब्लम ये होती है कि उनको सेंटेंस की फ्रेमिंग में दिक्कत होती है और एक स्ट्रक्चर उनका निर्धारित नहीं हो पाता। आप देखते होंगे कि जब आप प्रैक्टिस करते हैं तो उस प्रैक्टिस के दरमियान वर्ड आपके पास कंक्लूड नहीं होते, वर्ड इकट्ठे नहीं होते, तो आपके जो आंसर की फॉर्मेटिंग होती है वह एक प्रशासनिक तरीके से ना होकर जनरलाइज हो जाती है और इस जनरलाइजेशन में आप क्वेश्चन की डिमांड क्या है और आप लिख क्या रहे हैं, इसमें काफ़ी अंतर क्रिएट होता है। तो ये सारी चीज़ें इस प्रक्रिया में धीरे-धीरे डेवलप होती हैं। आपके सहयोग के लिए हमारा cracknow प्लेटफॉर्म आपके लिए डेली आंसर राइटिंग प्रैक्टिस लेकर आया है, जिसमें आप करंट के जो घटनाक्रम है उस पर अपनी प्रैक्टिस कर सकते हैं और जो भी एक एक्सपेक्टेड क्वेश्चन बन सकते हैं कमीशन के द्वारा उसके संदर्भ में भी हम चर्चा करेंगे। तो आज हमारी चौथी क्लास है मेंस आंसर राइटिंग की, जिसमें हम प्रीवियस ईयर्स में bpsc प्रीवियस ईयर्स में 69th bpsc में पूछे गए साइंस एंड टेक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, जो कि आपके बिहार से संदर्भित है। पिछले तीन क्वेश्चन में हमने देखा कि किस प्रकार एक अप्लाइड फॉर्म में, एप्लीकेशन फॉर्म में आपसे क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हर क्षेत्र में आपने देखा जो भी क्वेश्चन का नेचर रहा है जिस पे अभी तक हमने डिस्कस किया है, आपने ये देखा कि उसमें तकनीकी का क्या प्रभाव पड़ा आपके हेल्थ सेक्टर में, कोई क्राइसिस क्रिएट हुई है। अगर कोरोना का टाइम था, पेंडेमिक का टाइम था, तो पेंडेमिक से, पेंडेमिक को मिटिगेट करने में, पेंडेमिक से बाहर आने में तकनीकी क्या, तकनीकी की क्या भूमिका रही। इसके अलावा हेल्थ सेक्टर में किस प्रकार से तकनीक प्रभावी हो सकती है और साथ ही कंप्यूटर की क्या भूमिका है वर्तमान समय में सामाजिक डेवलपमेंट को लेकर। हमने इस प्रकार के क्वेश्चन पे अपनी चर्चा की। आज हम देखेंगे कि उसी को हम आगे कंटिन्यू करेंगे और देखेंगे कि तकनीकी का जो एक पर्सपेक्टिव होता है, तकनीकी का जो एक डायमेंशन होता है, उसको हम और किस तरीके से कवर कर सकते हैं, खास करके क्षेत्रीय संदर्भ में। तो आज का हमारा क्वेश्चन है जो है वह बिहार में औद्योगिक विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका का वर्णन कीजिए। क्वेश्चन आपका है, बिहार में औद्योगिक विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका का वर्णन कीजिए। Discuss the role of science and technology in the industrial development of Bihar. जब भी आप क्वेश्चन देखते हो तो सबसे पहले आपको जो डिसाइड करना है, first thing which you have to decide, वह आपको क्वेश्चन की फॉर्मेटिंग पर ध्यान देना है। आपका जो एक आंसर है वह स्ट्रक्चर फॉर्म में हो, आपके पिछले बताए गए संदर्भ से अगले जो संदर्भ हैं जिसको आप लिखने जा रहे हो उसकी कनेक्टिविटी हो, और साथ में एक पॉइंट वाइज आपका प्रस्तुतिकरण होना चाहिए। कल के क्लास में हमने ये भी चर्चा की थी, पिछले क्लासों में चर्चा की थी हमने कि किस प्रकार से आप अपने इंट्रो को शॉर्ट एंड क्रिस्पी लिखते हुए, शॉर्ट एंड क्रिस्पी उसको डिज़ाइन करते हुए मेन बॉडी पार्ट को आप पॉइंट वाइज में लिख सकते हो। तो मेन बॉडी पार्ट आपका जो होता है वह आपके आंसर का काफ़ी बड़ा भाग होता है, तो उसकी डिज़ाइनिंग आपको संभल कर करनी है और ध्यान रखते हुए करनी है क्वेश्चन के डिमांड के अकॉर्डिंग। तो अगर इस क्वेश्चन में हम देखें तो इसमें जो फैक्टर तोड़े जा सकते हैं आप उस पर पहले ध्यान देंगे। सबसे पहले तो यह रीजनल डेवलपमेंट की बात कर रहा है कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी किस प्रकार से बिहार के औद्योगिक विकास में, बिहार के औद्योगिक विकास में, बिहार औद्योगिक विकास में विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी की भूमिका। तो तीन चीजें यहाँ पे निकल के आ रही हैं, तीन सेगमेंट आपके बन रहे हैं। तो जब आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर रहे हो और ख़ास करके आप जब बिहार के क्षेत्र से बिहार के क्षेत्र से संबंधित नहीं हो, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो बिहार को पढ़ के जाते हैं लेकिन बिहार की जो फिजिकल ज्योग्राफी है उससे उस रूप में अटैच नहीं होते। तो इसमें आपको बिहार का जो एक फिजिकल ज्योग्राफी है उसको थोड़ा सा समझना पड़ेगा कि एक एग्रेरी कृषि संबंधित सोसाइटी रही है बिहार की। तो कृषि संदर्भित सोसाइटी रहने से तात्पर्य यह है कि अभी वहाँ पे विकास का जो क्रम है वह लगभग लगभग एक स्टेज से आगे बढ़ रहा है। कृषि चूँकि पिछड़ेपन का हम द्योतक तो नहीं कह सकते, लेकिन फिर भी वह यह दर्शाता है कि अभी काफ़ी संभावनाएं और काफ़ी मेहनत करना बाकी है उस सोसाइटी को डेवलप होने में।
तो बिहार चूंकि एक कृषि समाज है और एग्रेरियन सोसाइटी है वो, तो उसको संदर्भ रखते हुए, उसको ध्यान में रखते हुए किस प्रकार की कमी वहाँ पे है, बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट वहाँ नहीं हो पाया है, हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वह अपने आप में काफ़ी लो रहा है, उसका विकास भी अभी करने की संभावना है, उसको विकास किया जा सकता है, इस संदर्भ में बात करेंगे। और अगर आप भारत किस प्रकार से डेवलप कर रहा है कमोबेश इस स्थिति से वाकिफ़ हैं तो आप इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर ले जाएंगे। तो एक जो जनरल आइडिया आपके क्वेश्चन को अटेम्प्ट करने का है कि साइंस किस प्रकार से किसी भी क्षेत्र के डेवलपमेंट में उपयोगी हो सकता है और सरकार द्वारा जो नई पॉलिसीज लाई जा रही हैं किसी भी क्षेत्र के विकास के लिए, अगर आप उसको जान रहे हैं तो अपने उस आंसर में प्रयोग कर सकते हैं। जिस प्रकार से अगर हम बात करें तो औद्योगिक विकास के लिए जिस प्रकार से सरकार द्वारा लाई गई उदय परियोजना है जिसमें बिजली का एक इफेक्टिव इस्तेमाल किया जा सकता है, वो जो grid pattern, smart grid pattern के माध्यम से, और स्मार्ट सिटीज़ का कंसेप्ट है जिसमें इंडस्ट्रियलाइजेशन को काफ़ी सपोर्ट किया जा रहा है। इसके अलावा IT sector के संदर्भ में भी बात की जा रही है कि टूरिज्म और IT sector को कनेक्ट करके किसी भी क्षेत्र का डेवलपमेंट किया जा सकता है। अगर आप ये सारी चीज़ें आपस में कोरिलेट कर पा रहे हो, कनेक्ट कर पा रहे हो, तो आपका जो आंसर होगा वह कंक्रीट होगा और आप वही आंसर बिहार के संदर्भ में भी लिख सकते हो। यहाँ पर आपको खास बात यह ध्यान रखना होगा कि थोड़ा बहुत पॉलिसीज जो बिहार गवर्नमेंट द्वारा उस क्षेत्र के डेवलपमेंट के लिए बनाई जा रही हैं, खास करके औद्योगिक विकास के लिए, वह आपको याद रखना पड़ेगा। बाकी सेंट्रल गवर्नमेंट की जो पॉलिसीज़ हैं स्टेट के संदर्भ में, अगर आपका वो पॉइंट याद है तो आप उसके द्वारा अपने आंसर को एक फॉर्मेट डिजाइनिंग में सुसज्जित तरीके से लिख सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि किस प्रकार से इस क्वेश्चन में क्या-क्या एक इनपुट हम डाल सकते हैं। <clears throat> यह Answer Writing बेसिकली आपके अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करने के लिए आप किस प्रकार से अपने आंसर को एक्यूमुलेट करेंगे, कहाँ से आपको सोर्स मिलेगा, इसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे। बाकी आप अपना इनपुट दे सकते हैं। जब यह वीडियो आपके सामने प्रस्तुत होगा तो आप अपने कमेंट के माध्यम से हमें और कुछ पॉइंट अगर आपको एक्स्ट्रा लगता है कि ये चीज़ें ऐड की जा सकती हैं तो welcome your suggestion, आप अपने सजेशन के माध्यम से हमें उससे अवगत करा सकते हैं। बाकी हम एक मॉडल आंसर जो आपके सामने प्रस्तुत करेंगे उसमें क्या-क्या पॉइंट हो सकते हैं उसके संदर्भ में हम चर्चा करेंगे।
तो जब बात बिहार की आती है तो जो बिहार की एक फिजिकल ज्योग्राफी है, हम देखेंगे वहाँ की सोसाइटी जो है वह काफ़ी पुअर है और वहाँ का जो लिटरेसी रेट है वह भी अन्य राज्यों की अपेक्षा काफ़ी पिछड़ा हुआ है। लेकिन फिर भी वहाँ के लोग अपने डेडिकेशन की वजह से, अपने मेहनत की वजह से जाने जाते हैं और <coughs> भारत के जो विकसित क्षेत्र हैं वहाँ पर उनकी भूमिका महत्वपूर्ण रही है। तो जो अगर वहाँ के हमारे बिहारी समाज के लोग बाहर जाकर अपनी भूमिका का एक अच्छा दायित्व निभा सकते हैं तो वहाँ का डेवलपमेंट क्यों नहीं हो सकता, इसके संदर्भ में हमें सोचना है और अपने पॉइंट को कलेक्ट करके अपने इस आंसर को प्रस्तुत करना है। तो अगर हम देखें तो सबसे पहली जो बात ये आती है कि यह जो है यहाँ पे इकोनॉमिक पोटेंशियल है, इनोवेशन की संभावना यहाँ दिखती है और बीते संदर्भों में देखूँ देखें तो टूरिज़्म यहाँ पर काफ़ी प्रमोट हुआ है और टूरिज़्म को यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा व्यवस्थित तरीके से विकास किया जा रहा है। क्योंकि एक एग्रेरियन सोसाइटी या फिर एग्रेरियन इकोनॉमी होने के कारण या <coughs> यहाँ का आर्थिक विकास उस रूप में संभव नहीं हो पाया, फिर भी सरकार प्रयासरत है कि हम करंट जो इनोवेशन है, करंट जो डेवलपमेंट है, उसके माध्यम से उस विकास को सुचारू रूप से कंटिन्यू करें। तो देखते हैं, हम अपना इंट्रो जब शुरुआत करते हैं, इस क्वेश्चन का इंट्रोडक्शन अगर आप देखेंगे, आप इसे प्रस्तावना कह सकते हैं। प्रस्तावना, प्रस्तावना में आप इस तरह लिख सकते हैं कि चूंकि बिहार एक कृषि सामाजिक प्रदेश रहा है और यहाँ पर औद्योगिक पिछड़ापन, उस औद्योगिक पिछड़ापन दिखाई देता है, लेकिन सरकार आधुनिक समय में साइंस एंड तकनीक का उपयोग करते हुए इसके विकास के संदर्भ में बात कर रही है। ये आपका इंट्रोडक्शन हो गया। इंट्रोडक्शन आपका बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं होना चाहिए। तो आप यहाँ पर जो एक कृषि सामाजिक प्रदेश है, क्योंकि हम लिखेंगे क्योंकि बिहार एक कृषि सामाजिक प्रदेश है, बिहार एक कृषि <coughs> सामाजिक प्रदेश है, औद्योगिक विकास उस रूप में नहीं हो पाया है। आप इसके जो औद्योगिक स्थिति है उसको भी आप लिख सकते हो।
औद्योगिक विकास सतत जारी है, आप इस तरह से लिख सकते हो, सतत जारी है, औद्योगिक विकास सतत जारी है और विभिन्न प्रकार के विभिन्न प्रकार के आधुनिक नवाचार आधुनिक नवाचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से प्रौद्योगिकी के माध्यम से <clears throat> औद्योगिक विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है। औद्योगिक विकास को औद्योगिक विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है। क्योंकि आपके क्वेश्चन का डिमांड है और क्वेश्चन का जो मेन थीम है, आपको इंडस्ट्रियलाइजेशन दिखाना है बिहार के डेवलपमेंट का थ्रू साइंस एंड टेक्नोलॉजी। तो इस रूप में आपकी भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है कि आपका इंट्रोडक्शन उस चीज़ को कवर करते हुए चले जिसमें जो पिछड़ापन है <coughs> उसको आप मेंशन करें और सरकार के क्या प्रयास हैं उस प्रयास को आप एक ओवरव्यू के तरीके में प्रस्तुत कर सकते हैं। तो हमने देखा कि चूंकि बिहार एक कृषि सामाजिक प्रदेश है, औद्योगिक विकास सतत जारी है, विभिन्न प्रकार के आधुनिक नवाचार प्रौद्योगिकी के माध्यम से औद्योगिक विकास को बढ़ावा दिया जा रहा है। इसमें आप एग्जाम्पल को पुट कर सकते हो। क्योंकि यह क्वेश्चन जब पूछा गया है तो यह क्वेश्चन सात मार्क का है, तो वर्ड का आपको लगभग ध्यान रखना है कि डेढ़ सौ वर्ड के अंदर ही आपको अपने आंसर को समाप्त करना है। तो आपकी जो इंट्रो है वह 20 से 25 वर्ड का होना चाहिए। 100 से 115 वर्ड का आपका मेन कंटेंट पार्ट होना चाहिए। <coughs> सॉरी, 100 से 115 वर्ड का आपका मेन कंटेंट जो मेन बॉडी पार्ट है वह होना चाहिए। इसके अलावा आपका 20 से 25 वर्डों में आपका निष्कर्ष होना चाहिए। तो ये हमारा प्रस्तावना है, हमारा इंट्रोडक्शन है, जिसमें हमने वहाँ की जो समस्या है और किस प्रकार से सरकार प्रयासरत है उसके संदर्भ में बात की। अब क्या-क्या की पॉइंट हैं जो हमारे मेन बॉडी पार्ट में इंक्लूड हो सकते हैं उसके संदर्भ में बात करें। क्योंकि थीम औद्योगिक विकास है, क्वेश्चन का मेन पार्ट औद्योगिक विकास है, तो इस औद्योगिक विकास को आपको ध्यान में रखना है कि क्या प्रयास नेशनल लेवल पर किए जा रहे हैं, उसी को आपको स्टेट में इनपुट डालना है। तो जिस प्रकार से हम देखें तो <coughs> क्योंकि आपका जो प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्सरी सेक्टर है आपस में कोरिलेट है। तो जब आपका चूँकि इंडस्ट्री डेवलपमेंट आपका सेकेंडरी सेकेंडरी सेक्टर में आता है, आपके द्वितीयक क्षेत्र में आता है, लेकिन द्वितीयक क्षेत्र के लिए जो रॉ मटेरियल चाहिए होता है उसकी डिपेंडेंसी आपके प्राइमरी सेक्टर पे होती है, प्राथमिक सेक्टर पे होती है। तो उस संदर्भ में अगर हम देखें तो तीनों का विकास, आपके सर्विस सेक्टर का, आपके इंडस्ट्री का और आपके कृषि का, ये तीनों का विकास पैरेलल होना चाहिए, तब जाके आपका विकास जो है एक समुचित सामूहिक विकास होगा। तो इस संदर्भ में आपकी जो पहली भूमिका होती है कि हम बात करेंगे कृषि विकास में किस प्रकार किया जा रहा है। तो कृषि विकास में तकनीकी को आप देखेंगे तो नए नए हाइब्रिड जो एच वाई वी नए तरीके के हाइब्रिड बीज का इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि प्रोडक्शन ज़्यादा हो पाए। जब आपका प्रोडक्शन ज़्यादा होगा तो आपकी जो खाद्य उत्पादकता होगी वह ज़्यादा होगी और वहाँ की सोसाइटी उस रूप से भूख से प्रताड़ित नहीं होगी। तो सबसे पहली चीज़ आपका साइंस एंड टेक्नोलॉजी का डेवलपमेंट किस रूप में हो रहा है, हाई वैरायटी जो यील्डिंग है, जो बीज है, उनको प्रमोट करने में, उनके उत्पादन में, उनके निर्माण में। तो आप यहाँ लिख सकते हो, एक्सट्रीमली सॉरी, आपका जो पहला पॉइंट है कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी का प्रौद्योगिकी का इस्तेमाल, विज्ञान और प्रौद्योगिकी का उपयोग हाई वैरायटी यील्ड को विकसित करने हेतु, हाई वैरायटी यील्ड को विकसित करने हेतु। ये आपका पहला पॉइंट है, जिसमें आपके इसका भी विकास जो होता है इंडस्ट्री के माध्यम से ही होता है। तो आप इसमें कृषि के क्षेत्र को मेंशन कर रहे हो, इसको आपको घबराना नहीं है। तो हाई वैरायटी यील्ड को विकसित करने के हेतु जिससे कृषि का जो उत्पादन है वह बढ़ाया जा सके, क्योंकि एक वास्ट इकोनॉमी पोटेंशियल बिहार क्षेत्र में है, तो उसके लिए तकनीकी का और किस रूप में उपयोग किया जा सकता है उसके संदर्भ में हम देखेंगे। तो जिसमें आपका देखेंगे प्रोडक्टिविटी इन्हांस करना और उसके एफिशिएंसी वाले जो सेक्टर हैं उसमें अपने प्रयोग को शामिल करना, यह भूमिका बड़ी हो जाती है।
एक सस्टेनेबल प्रैक्टिस द्वारा भी जो आपके इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट है उसको बढ़ाया जा सकता है। सस्टेनेबल प्रैक्टिस आपकी क्या होगी? सस्टेनेबल प्रैक्टिस के रूप में अगर हम देखें, एक आपके सतत जो प्रयास हैं औद्योगिक विकास में, सतत प्रयास आपके औद्योगिक विकास में, जिसमें आपके रिसर्च एंड डेवलपमेंट, जो आपके शोध और विकास के कार्य हैं, शोध और विकास के कार्य, शोध और विकास के कार्य। इसके अलावा जो नष्ट होने वाले जो उत्पादित पदार्थ हैं उनको कितने जल्दी तरीके से एक <coughs> एफएमसीजी जो गुड्स हैं उनमें कन्वर्ट करके उनकी ब्रांडिंग और प्रमोशन किया जा सकता है। इसके संदर्भ में भी आपको ये औद्योगिक क्षेत्र को याद रखना पड़ेगा। जो एफएमसीजी गुड्स हैं उनका एक बेहतर तरीके से जो प्रमोशन होता है वह भी ज़रूरी होता है साइंस एंड टेक्नोलॉजी के माध्यम से विभिन्न क्षेत्र के गवर्नमेंट द्वारा विभिन्न क्षेत्र की जो पॉलिसी बनाई जाती हैं, खास करके हम बिहार के संदर्भ में बात कर रहे हैं, तो एफएमसीजी जो गुड्स हैं उनका बेहतर बेहतर सप्लाई कर सकते हैं आप, सप्लाई। इसके अलावा आप इनोवेशन, एंटरप्रेन्योरशिप और विभिन्न प्रकार के जो इंक्यूबेटर रिसर्च पार्क हैं उसको डेवलप करके वहाँ की इंडस्ट्री को इस्टेब्लिश कर सकते हैं, इंडस्ट्री का विकास कर सकते हैं। तो जो दो, दो तीन चीज़ें हैं, इंक्यूबेटर, रिसर्च फील्ड, इनोवेशन और जो टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट, जो टेक्नोलॉजिकल टूल है उसका इस्तेमाल करके हम इसका विकास कर सकते हैं। आपका इनोवेशन है, नवाचार जिसे कहते हैं, नवाचार, इंक्यूबेशन, इंक्यूबेशन जो शोध कार्य हैं उसको बढ़ावा दे देकर, इंक्यूबेशन शोध कार्य को बढ़ावा देकर, इंक्यूबेशन शोध कार्य को बढ़ावा देकर, और साथ ही जो आपके ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक के जो कार्य हैं, ट्रांसपोर्टेशन और लॉजिस्टिक जो डेवलपमेंट है उसको बढ़ावा देकर उस पर वर्क करके। ट्रांसपोर्टेशन ट्रांसपोर्टेशन का मतलब ये होता है कि अगर आपके इंडस्ट्री से कोई भी गुड्स का निर्माण हुआ तो ट्रांसपोर्टेशन की व्यवस्था क्या है कि वह सर्विस सेक्टर तक जाकर लोगों तक अपनी पहुंच बना पाए, लोगों तक पहुंच पाए। तो इसमें आपका फोर्थ पॉइंट हो जाएगा लॉजिस्टिक। लॉजिस्टिक लॉजिस्टिक के अलावा आप देखेंगे कि ट्रांसपोर्टेशन, लॉजिस्टिक, ट्रांसपोर्टेशन। अब इसमें साइंस और तकनीकी किस रूप में भूमिका निभा सकता है, तो आप देखेंगे कि बहुत सारे अगर सी कनेक्टिविटी है, नदियों के बीच में रिवर कनेक्टिविटी है, तो सप्लाई के लिए विभिन्न प्रकार के नाव चलाए जाते हैं। नाव नहीं कर सकते उसको, शिप होता है, सॉरी शिप, जहाज़ों के माध्यम से जो वस्तुओं का आवागमन होता है उसको त्वरित किया जाता है। जो सप्लाई मैनेजमेंट है उसको स्ट्रॉन्ग किया जाता है। इवन आज के टाइम में कनेक्टिविटी को जोड़े रखने के लिए एयर ट्रांसपोर्टेशन जो है वह काफ़ी ज़्यादा उपयोग में किया जा रहा है, जिसमें आप गुजरात का एक सफल एग्जाम्पल ले सकते हैं। अमूल जो सहकारी कॉपरेशन सोसाइटीज़ हैं जिस प्रकार से वर्क करती हैं, आपके गुजरात में तैयार हुआ दूध आपके इंडिया के किसी भी कोने में त्वरित रूप से पहुंचकर उस जो सर्विस है उसको भी स्ट्रॉन्ग करता है और उस इंडस्ट्री का जो बेस है उसको भी स्ट्रॉन्ग करता है। तो ये चीज़ें air transportation, rail transportation, roadway transportation और इसके अलावा आपका रिवर ट्रांसपोर्टेशन जो दो राज्यों के बीच व्यवस्थित होता है उसके माध्यम से विकास किया जा सकता है इंडस्ट्री का। तो ये सारी चीज़ें हैं जिस पे हमने अपनी चर्चा की। और इसमें एक वर्तमान संदर्भ में देखें तो सर्विस सेक्टर को छोड़ दें तो आपका इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट इस रूप में भी देखा जाता है कि किस प्रकार से वहाँ का एक एटमॉस्फेरिक करिकुलम क्या है बिजनेस को लेकर और दो क्षेत्रों के बीच में आपसी कनेक्टिविटी को लेकर। तो आपके रोड, लॉजिस्टिक, ट्रांसपोर्टेशन और इंक्यूबेशन शोध कार्य जो हैं वह बड़े महत्वपूर्ण रूप से किसी भी क्षेत्र के औद्योगिक विकास को दर्शाते हैं। तो ये हमारा मुख्य पॉइंट था जिस पे हमने चर्चा किया ये, और ये मेन बॉडी पार्ट है हमारे आंसर का। तो इस तरीके से चार से पाँच पॉइंट आपके कलेक्ट हो जाते हैं और आप सिस्टमेटिक तरीके से, व्यवस्थित तरीके से लिखते हैं तो आपको लिखने में परेशानी नहीं होती है। तो हमने अपना प्रस्तावना देखा, अपना इंट्रो देखा, अपना मेन बॉडी पार्ट देखा। अब कंक्लूजन देखते हैं कि कंक्लूजन क्या हो सकता है इस क्वेश्चन का। तो जिस प्रकार से आपने अपने क्वेश्चन की शुरुआत की थी कि चूँकि यह एक पिछड़ा क्षेत्र है लेकिन फिर भी कई सारे प्रयास किए जा रहे हैं, तो आपकी वर्तमान जो स्थिति है और आपका जो एक फ्यूचरिस्टिक विजन है उसके संदर्भ में क्या बातें रखी जा सकती हैं उस पर आपको चर्चा करना होगा आपके कंक्लूजन में, तब जाकर आपका कंक्लूजन एक कंक्रीट कंक्लूजन होगा। तो देख लेते हैं कि कंक्लूजन क्या होगा इस क्वेश्चन का। जस्ट मिनट। निष्कर्ष, अगर हम निष्कर्ष की बात करें तो जिस प्रकार से स्मार्ट सिटीज़ मिशन की संकल्पना की जा रही है, स्मार्ट सिटीज़, तो आप अपने एग्जाम्पल में पुट कर सकते हो कि प्रयास निरंतर जारी हैं और एक पिछड़े क्षेत्र से एक विकसित क्षेत्र की ओर बढ़ने की प्रक्रिया में बिहार अपने औद्योगिक जो विकास है उससे संदर्भित होता है, उसको सहयोग करता है। तो इसमें आप स्मार्ट सिटी मिशन का एग्जाम्पल दे सकते हो। स्मार्ट सिटी मिशन, यह आपका प्राइमरी सेक्टर से लेके आपके जो एक अर्बन कंसेप्ट है, प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और जो टर्सरी सेक्टर है, दोनों को आपस, तीनों को आपस में कोरिलेट करता है। तो इसमें आपका स्मार्ट सिटी मिशन यह भूमिका महत्वपूर्ण हो जाती है। उदय जो योजना है उसको आप मेंशन कर सकते हो, उदय योजना। उदय योजना का जो मुख्य उद्देश्य है एक रूप से यह भी रहा है कि इंडस्ट्री को जो ऊर्जा सप्लाई की जाती है उसमें कोई व्यवधान उत्पन्न ना हो। तो उदय योजना आप मेंशन कर सकते हो। एग्जाम्पल जितना ज़्यादा आप पुट करोगे आपके आंसर की जो समरी होगी, आपका आंसर का जो प्रस्तुतिकरण होगा उतना बेहतरीन होगा। तो स्मार्ट सिटी मिशन, उदय योजना और <coughs> इसके अलावा हम देखेंगे कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी ने किस प्रकार से जो ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट है उसमें भी अपनी भूमिका महत्वपूर्ण की है, उसकी भूमिका महत्वपूर्ण रही है ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट में। ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट, तो स्मार्ट सिटीज मिशन, उदय योजना और ह्यूमन कैपिटल डेवलपमेंट पे कार्य किए जा रहे हैं, जिससे वहाँ का जो औद्योगिक विकास है वह अपने सतत जारी रहे और उस विकास को पूर्ण करे। तो यह हमारा इस क्वेश्चन का आंसर है। किसी भी प्रकार की सजेशन के लिए आप कमेंट कर सकते हैं और इसमें अगर आप कुछ और ऐड करना चाहते हैं जिसमें आप अपने आंसर को और बेहतरीन प्रस्तुत कर सकते हैं। हमने एक मॉडल आंसर इस रूप में भी प्रस्तुत किया है कि यह एक आइडिया हो सकता है, एक जनरल आपका इनपुट हो सकता है, लेकिन इसके अलावा भी आप अपने आंसर को क्रिएट कर सकते हैं, उसको सजेशन दे सकते हैं। आपका वेलकम है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you, thank you so much.